बिगना हर्ता श्री गडेशा, श्री गडेशा, श्री गडेशा मैं तो यहां आ गया, किन्तु वीर बाहू को वहां अकेला ही छोड़ाया देखा गडेशी, आपके विना भी मैंने भीतर जाने का मार्ग ठूड़ी लिया उचीत ही सोचा था मैंने, यहां कोई भी नहीं है कितने मुर्ख हैं यह असुर्ष, मात्र दो रख्षक रखें, इन्हें तो मैं एक छान में छल कर आगे निकल जाओंगा बस अब कुछी छणों में में महिंद्रपुरी के भीतर होंगा अब तो दो भी नहीं रहें, अब बिना हिंसा के भीतर जा सकता हूँ, यही उची तावसर है प्रफु आप, कहां चले गए थे और अब यहां लोटे तो आपने तुम बुझे भैभीत ही कर दिया भैभीत नहीं किया है, मैंने आपकी रक्षा की है नहीं प्रफु, मैंने ध्यान से देखा है यहां तो सब सुरक्षित है, क्योंकि यहां कोई भी नहीं और यहां से पश्चिन दिशा में कारगार का मार्ग भी है कोई नहीं है यहां, यह देखी यह, यह, यह सब कहां से आगा है प्रत्येक परिस्थिती में बल का प्रयोगी नहीं बुद्धी का प्रयोगी करना चाहिए यहीं छिपे थे यह सबी इसलिए तो मैंने कहा, मैंने भैभीत नहीं किया इनसे आपकी रक्षा की है महिंदर पुरी में सभी की द्रिष्टी आपको ही ढून रही होगी इसलिए वहां बहुत सावधानी से जाना होगा इसलिए पुष्प फेतने वाला आश्चे वह बारी चत्र होगा जल पहले से ही आए भक्त है, सेवक नहीं इसलिए यदि इस सेवा के स्थान पर भक्ती पूजा करती तो कदाचे तदे कुछ जित होता पुष्प पुष्प पूण बाद बतानी है तो अब देव सेना पति कुमार कार्थिके के लिए ये फालों की टोकरी तो लेकर जा रही हूँ किन्तो उन्होंने तो प्रण लिया है उनके मुठी में जितना भोजन आएगा वो मात उतना ही भोजन गरहन करेगे उचित है पिताशनी मैं ऐसा प्रण करूगी जिससे स्वामी का नियव भी भन नहीं होगा एवं उन्हें परियाप्त मात्रा में प्रसाद भी प्राफ्त हो जाएगी दीवराज आप भावी मा क्या कर रही है शक जी ये तो मुझे भी क्यात नहीं ये कारे भी देवसिना ने पहले से ही कर दिया मैं भोजन को मना तो नहीं कर सकता किम तू मैं उसे अपने लिए ये सारे कारे करने भी नहीं दे सकता वो मेरी सेवी का नहीं है एक पत्र में क्या मता जो देवसेना पती ने निकाला नहीं मैं मुठी भर ही बोजन करूंगा ये ज्यात है उसे इसलिए एक ही पत्र में मेरी मुठी से अधिक फल बांदिये उसे वो मेरे प्रती निष्ठा और शद्धा वान ही ने वो धिमान भी है कदाचित भीरे भीरे पुत्री देवसेना की सेवा पुत्र कार्तिके को भाने लगी है किम्तु उसकी ये सेवा मेरे प्रती उसकी निष्ठा दिखाने का उच्चित मार्थ नहीं है मुझे उसे अपनी ऐसी सेवा करने से रोखने का उपाय ढूनना होगा अपने स्वामी का भत्ति भाव से अनुसर है फिर सेवा भाव से उनकी सेवा मम्ता का भाव और ध्यान ये सभी गुण है देव सेना में उसने ये प्रमानित कर दिया कि वो पुत्र कार्तिके के लिए सुयोगी सर्वता सुयोगी अरधांगीनी है किन्तु स्वामी पुत्र कार्तिके देव सेना में अरधांगीनी के स्थान पर अभी तक एक भक्त को ही क्यों देख रहा है कितना अच्छा होता कि वो उसे पत्नी रूप में देख कर भविश्य में उचित समय पर फिवाव प्रांग उसे स्वीकार करने के लिए तत्पर हो जाता प्रभु अब तो आप ही भीदर जाने का मार्ग दिखाई है अब आप ही बताए किस मार्ग को अपनाओ मैं भोजन भोजन? वहाँ जीवे पहले अपने दिमर में उसको स्प्रैठी एको किन्तो प्रभु भोजन के अस्थान प्यामें शिर्टाशी जयन को डूड़ना चाहिए ना प्रभु प्रभु सुरा पदमन यहां है और सुरा सही भी आने वाली हैं हमें अत्यधिक सावधान रहना होगा प्रभु यह क्या कर रहे हैं कहीं उन दुष्टों ने देख लिया तो प्रभु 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 पेचां केरे खबाब ठाए Przyिए कि फरेकая प्रॉप खाताु लाये में नयाओва लाया द्वार पालो, तुमने या किस ये परचुत को देखा था? तुरा तु सहासी जवकूगा सेवकूग! तु तु तो भूजन करेज से आ रही है वहाँ जाकर देखता हूं इतनी बड़ी भूल करने का दुस्टा हस किस ने किया? मेरे आने से पहले मेरे भूजन का थाल क्यों नहीं लगा हुआ है? गड़ेशी जब क्या कर रहे? इनका ध्यान भटका रहा हूं जिससे ये हम पर ध्यान ना दें इतनी बड़ी भूल कैसे हो गए तुमसे? महराज का भूजन पात्र नहीं है याँ इसने किया ये या हुआ यहाँ? किस की असावदानी है? ये पात्र कैसे गिरे? इसने कि असे कि असावदानी है? इसने कि असावदानी पात्र का शेशेता है? मेरी उल्लुक की दृष्टी जो देख पा रही है उसके अनुसार, इसमें इनका कोई तोष नहीं है, कोई अन्य है यहाँ और वो जो भी हो, मेरे प्रहारों से बच नहीं पाएगा या तो से हमारा बंदी बनना होगा, अत्मा अपने प्राणों से हाथ दो बैठेगा क्या हुआ, कोई आहत हुआ तो उसका स्वार क्यों नहीं हो अब ही मेरा उल्लोग देख कर सत्य क्याद कर लेगा वहाँ तो कोई नहीं है, किन्तु यह दो पचिन किसके है पिता श्री दो कस पेठी है वीर बाहू यहां अकेला नहीं आया है अवश्य गणेश उसके साथ यहां आया है इसलिए साफधान रहो बहुत चतुर है वो उसका कोई कार्या सफल नहीं होता इसलिए किसी भी पर इस सिती में दोनों यहां से भाग कर नहीं जाने चाहिए माता के आदेश का पानता कोई भूल ना हो पाहे मैं आपका पुत्र सुद्मुखन यह विश्वास दिलाता हूँ कि मैं किसी भी मूल्य पर इस दोनों गुजबेटियों को धून लूँगा और जयन तक तो उन्हें कदापी पहुचने नहीं दूँगा पुचिस समय पर वहाँ से निकल क्या प्रभू अने था इससे मुक्त रहने के लिए इससे चूजना प्रता हमें किन्तु सुद्मुखं से छिपकर जयन्त तक पहुचने के लिए हमें सुद्मुखं से ही नहीं अपितु उसके उलूक से भी छिपा रहना होगा क्योंकि उसने जो कहा अब उसकी विपरीध होगा वो हमें जयन्त तक पहुचने से रोकेगा नहीं अपितु हमें उस तक ले जाएगा मेरे स्नान के सभी सामकरी व्यवस्ते थे या सागर की नहरे सपने सु नहरे इस चन को ठहरे रिष्टे ये गहरे कुमार देव से नहांगे एक दूजे की सामक छोबे अंबर धरा नाचे बन बाबरा पुष्पो के सब दल सर्दा की कल-कल पेखो का काजल अंबर वर जलधल तारे सु नहरे अलहर सी लहरे जल दी ये गहरे इस चन को ठहरे कुमार समक जब आ जाए दे नाव प्रभू प्राति दिन इतनी पीडास है कर ये मेरी सेवा करे ये उचित नहीं कि तु मैं इसे रोकों भी तो कैसे अंग को मल रूप क्या क्या रंग है देख ये लावंट्य को मार भी दंग है देवसे नाभी स्वामी रूप में रंगी अब एक तुझे विन्दोनों के मने रीते नाव वी तिक्षण प्रतिक्षा के अब वी तिनाव सागर की नहरे सपने सू नहरे ये सक्षण को ठहरे रिष्टे ये गहरे ओम सिर्मने कारतो के स्वामी ओम सिर्मने कारतो के स्वामी वो दोनों जयन्त और बाकी देवताओं को मुक्त कराने आएं इसलिए वो पश्चम दिशा में हमारी कारागारों की ओर बढ़ेंगे हमारे सभी सेनिक को उसी मार्ग में रहना होगा देखा क्या कहा था मैंने आपने उचित कहा था प्रभू तो यहां हमारा कार्य संपन्न हुआ आईए आगे बढ़ें और इनके पहले वहां पहुँच कर शेश कार्य भी संपन्न करें कर दो कर दो कर दो वहां है इस से उत्पन्न प्रकाश के कारण उसकी आँखे चौन्धिया जाएंगी और वो हमें देख नहीं पाएगा इस सबसे विनाशक और भायानक हत्यारों के साथ आगे बड़ो इससे पहले वो कारागारों को ढूड़ सके सभी मार्गों पर पिछ जाओ प्रभू इन खंड़रों में भटकते भटकते भोर से दूसरा पहर हो गया कि तो में कारागार नहीं दिखे निश्चंत रहिए और सयम रखिए मुझे पूरा विश्वास है हम उचित स्थान पर हैं कारागार यहीं है देखे ना देवराज आप भावी मा क्या कर रही है मुझे लगता है स्वामी कार्तिक्री का ध्यान फिर से भटक जाएगा प्रभू आप अपने अराध्य की भक्ती में इतने लीन है कि आपकी अटूट शत्धा और ऐसी अनुपम भक्ती से प्रेणा लेकर मैं भी और अधिक कुछ करना चाहती हूँ मैं भोर से संद्या थक आपकी प्रदिक्षना करूंगी और मैं वचन देती हूँ कि मैं आपके और अपने बीच इतनी दूरी बना कर रखूंगी कि मेरी पायल से आपका ध्यान तनिक भी भंगना हूँ को कल गनेजी है ते और उन्हें के अगुत कर दिया था कितव आज ऐस करे होका किन्द यदिंदी हाबी मा की न को पायल की धुनिस सुनकर उनको ग्रॉध आ गया तो फिर क्या होगा ईक साधारं सी पायल के कि न्युक्त के है मेरे थ्यान को कैसे भंग कर रही है इतनी मध्यम होने पर भी इतनी विशेश क्यों जब एक पती अपनी पत्नी की पायल की सकरात्मक ध्वनी और उसकी चूडियों मधुर खनक को सुन्क पैचानना आरम कर दे तो यह समझ लेना चाहिए कि उन दोनों की मध एक विशेश संबन स्थापत होने लगा है पत्री देव से नब स्वामी कालते के से इतनी दूर है पिर भी वो उसके पायल की ध्वैनी सुन कैसे पा रहे है अधाक्षित में अपने ध्यान में लीन होने के स्थान पर इस ध्वैनी पर ही अपना ध्यान के इंदृत कर रहा हूं आपकी पायल की ध्वानी मुझे आपकी निकटता का भास करवा कर मुझे शांत और स्थेर मना कर मुझे एक आगरत से ध्यान करने में साहे करती है स्वाम छुप पिता को क्यास वही बात अब पुत्र को भी समझ लेनी चाहिए ट्रसित लेपी जप्तर के बारत से वगसरा है बढ़ां थीजा कर आपकी जपकी जए अजिल्दी जए पुत्र के निए जए जए ट्रैझने जए धुत्रा कर आपकी जए यदिए जए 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 बारत है यह तो भाखन है एक समय में सुरापदमन का विश्वासी सेवक इसके कैसी दूरदाशा होगी प्रभू बताईए भाखन क्या आपको ग्यात है जयंत और देवता कहां बंदी है प्रभू आपके स्वर सुनते ही मेरे जह में जैसे जैसे पुना शक्ती का संचार हो गया मेरे आनंद की कोई सीमा नहीं प्रभू इन्तों मैं बहुत लच्जित हूँ प्रभू बहुत दुखी हूँ मैं मैं उन्हें नहीं समझा सका प्रभू प्रभुकार्थि के इस्वायम पर्मप्रम्ह है। उनकी भक्ति में ही जीवन का सार है। मुझे ख्षमा कर दीजिए प्रभु। मुझे ख्षमा कर दीजिए। नहीं भाखन इसमें आपका कोई दोश नहीं। फिर भी अपना एक नेत्र खोकर आपको इतना कश्ट उठाना पड़ा। मैं अभी आपको वर्दान देता हूं। नहीं प्रभु। अब मुझे ध्रिश्टी नहीं चाहिए। जिन नेत्रू से मैं प्रभु कार्थिके के दर्शन कर चुका हूं। अब उन नेत्रूं से कुछ और देखने की इच्छा नहीं है द्रिष्टी तो क्या? अब दो मेरा पूरा जीवन प्रभु कारती के को स्मर्पित है मेरी अब कोई इच्छा नहीं प्रभु हम भी यहां आपके प्रभु के कारे से ही आये है जेंत और देताओं की रक्षा करने से क्या आपको ग्यात है? वो किस कारगार में है? नहीं, ये तो मुझे भी ग्यात नहीं किन्तु प्रभु के महाभक्त बालक जेंत साधारन कारागार में नहीं रह सकते उन्हें तो उस कारागार में रखा होगा उन दुस्टों ने जो अन्यस सभी की दिरिष्टी से चिपेर रहते हैं और जिसके बारे में बस सुरसाई और उसके परिवार को ग्यात है इन रक्षकों की चेतना लोट रही है हमें यहां से निकलना चाहिए ओम सुब्रमन्यम कार्थिके स्वामी ओम सुब्रमन्यम कार्थिके स्वामी मेरा ओलुक उसका स्वार जिए ओम सु यहीं ग्रेंड उसके स्वामी कार्थिके साथि चलिए वीर बाहु जी मुझे विश्वास है यही थे तो अब कहा आगे कर्शारान कर्есяो कर्शाराओ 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 कर्शार्य यह रहाँ दॉपन मैं उन्हें ठूम दूँगा और उनका पट कर दूँगा पहले तुम्हें तो टंड देजू जो मेरा कार्य करने में असफल होते हैं उनका यही परिनाम होता है अब जाओ और अपना उप्योग मेरे लिए प्रमानिस करो वह अधिक दूर नहीं गए होंगे जाओ धूंड़ो ने ओम सुब्रमानियम कार्टे के स्वामी नमा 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 प्रभू यदि ये भी असुरों की एक चाल हुई तो नहीं यहां की दिग्यता यहां की पावन उर्जा से तो मुझे ऐसा प्रतीत नहीं हो रहा है हमें उल्जाने के लिए ये प्रभू का नाम ले सकते हैं किन्तु भगती कहां से ला सकते हैं मेरे विचार से हमें भीतर जाकर देखना चाहिए प्रभु कार्दिके की कोई भग तुम्हों तो अवश्य हमारी साहता होगी ओम सुब्रमनियम कार्दिके स्वामी प्रभु प्रभु यहां कुटिया के द्वार पर खड़े मत रहिए भीतर आकर अपनी इस भक्त का स्वागत स्विकार कीजिए कार्दिके कौन कार्दिके वो जो भी है उसके किये का तंड अवर्श्य मिलेगा नहीं वीर बाहुजी जिस अजा मोखी से आपकी भेंट हुई थी ये वो नहीं ये तो अब स्वामी कार्दिके की परम भक्त बन चुकी हैं वो उलू मेरी भक्ति का विश्वास कीजिए भीतार आकर अपनी सेवा का अउसर प्रदान कीजिए आई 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 जयन्त को सुरक्षित दाना चाहिए प्रभू शीगरता कीजिए अपने इस भक्त पार करपा कीजिए प्रभू जयन्त पुत्र सच्चे भक्त को कभी निराश नहीं होना चाहिए क्योंकि उचित समय आने पर प्रभू अपने भक्तों की रक्षा अवश्य करते हैं जयन्त